और चेहरे की चमक कैसे बढ़ाएं अगर आपकी चेहरे पर दूल मित्टी किसी पलूसन के तो काला पन आ गया है तो कैसे आप उस earn कर सकते ओर एक एक अच्छा सा चमकडा गिलो ला तो आपको उसके लिए क्या करना होगा जैसे कि मैं यहां पर गुलाब जल लिया है जो कि यह चैरे को मतलब मैस को टॉनर बनाऊंगी और यह चैरे को मोस्तुराइजर यह गुलाब जल भी हमारे चैरे के लिए बहुत अच्छा होता इसकीन को निखारने के लिए दूसरा यह दूसरा अधिए का क्या जो कि यहां पर ले रखा है तो यहां पर आपको विटामिन चैप्सूल चाहिए और गुलाब जल का वटर टो आपको और कुछ नहीं चाहिए बस यह दोनुप चीज्चे से अप आपनी स्कीन को निखार सकते तो यहां पे अबले एक विटामिन E का कैपसूल ले लोगी तो यहां पर आपको एक विटामिन E का कैपसूल लेना है और इसे कट करके कि इसका ओयल निकार लेना है आपको कि ऐसे अब इसे अपने चैरे पर सारे पर अपलाई करना है और ऐसा आपको हथे में दो बार करना है यह ज़रूरी नहीं है कि आप रोज लगाएं आप रोज भी इसे कर सकते हैं अगर आपके ड्राइज स्कीन है तो आपको अपने इसको लगा लेना है और फिर इसे दोकर अच्छिस लगाकर इसे 10 मिनिट आपको छोड़ना है उसकी बाद आप अपने ऊच्छे से वास कर लीजिए अब मैंने स्कीन को धुलन है और ही अच्छे竹क से तलें है तक एक तावल से अपने चारे को क्लीन कर लेका7 कोङ्ञाश पोछ लेओ है यह चाहर अब यह लीकिन की तरह इसको यूज करेंगे इसको आपने पूरे चैरे पर आप अपलाई कर लेना अप से हैं आपको फिर से इक विडियों इसके दो डियो पाप अपनी पूरे फेस पे लगा कर चोड़ दी जए और उसे यह रहने देजिए तो मेरा तो यह नहीं है तो ठीक है अब दूसरा आपको एक विटामिल यह कैसी चाहिए उसके से दो ड्रोप लेने हैं ज्यादा नहीं क्योंकि इसकी में ज्यादा दिखता है फिर मतलब ओयली स्कीन तरह तरीके का लगता है कि आपको इसा नहीं करना है कि इसके न सिर्फ दो ड्रोप आपको लेके इसकी में अब जॉब करने हैं जैसे ही मैं यहाँ पर दो ही ड्रोप हूंगी अब आपको पूरे हाथों में लेके इसको ऐसे अब आपको लगी रहागा स्कीन को देखके कच्छी सी चमक मतलब आ गई है तो ऐसा आप अगर हपते में दो वार ऐसा या रोज रोज इसको अपलाई कर सकते हैं अगर आपके ड्राइ स्कीन है तो यह आपके लिए बहुत अच्छा होगा और आपकी स्कीन भी बहुत अच्छी ग्लोड मतलब साइन करें तो आप इस इस्तिमाल कर सकते हैं इसमें ज्यादा खर्चा भी नहीं सिब दो ही चीज़े और आप ज्यादा टायम भी नहीं इसको देना पड़ता है तो उसके अपर अच्छे से अपनी और इससे क्या होगा आपकी जो घेरे काले हो जाते हैं वह भी ठीक हो जाते हैं और इसकीन मतलब भरी बड़ी सी अच्छी सी खिले सी लगती है तो आप अगर आपको यह वीडियो से अच्छा लगा हो तो अगर मेरा वीडियो आपको पहली बार देख रहे हैं और आपके लिए हैं तो प्लीज नीचे वीडियो से लेटेव कुछ मैं आपके लिए लेकर आऊंगी तो आप में चैन को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि कोई भी वीडियो ना उसका नोटे किसम भी आप तक पहुंच जाए अच्छा बाए बाए